Hello and welcome back dear student. आज का जो हमारा सेशन है उसमें हम लोग सीखने वाले हैं कैसे हम टाइपिंग सॉफ्टवेयर की हेल्प से हमारी टाइपिंग स्पीड को इम्प्रूव कर सकते हैं। सो लास्ट सेशन में मैंने बताया था कि आपको अपने keyboard पे कैसे पोजीशनिंग रखनी है अपने फिंगर्स की, सच that आपकी टाइपिंग स्पीड जो है वो धीरे धीरे एनहेंस हो जाए। नाउ बात करूँ अगर मैं टाइपिंग स्पीड की, तो keyboard की हेल्प से आप नोटपैड पे या राइटर डॉक्यूमेंट अगर आपके पास अवेलेबल है तो राइटिंग राइटर डॉक्यूमेंट जैसे एम एस वर्ड है, लिबर ऑफिस राइटर है, ना ओपन ऑफिस राइटर है, बहुत सारे ऐसे टेक्स्ट बेस्ड डॉक्यूमेंट है जिनमें आप अपनी प्रैक्टिस कर सकते हैं डेली बेस पे, जिससे आपकी जो टाइपिंग स्पीड है वो एनहेंस होगी। So in the same sequence आप उसका अल्टरनेट आपके पास क्या होता है कि आप टाइपिंग सॉफ्टवेयर का हेल्प ले सकते हैं अपनी स्पीड को एनहेंस करने के लिए। सो, आज के सेशन में हम टाइपिंग सॉफ्टवेयर के बारे में सीखेंगे, कैसे उसको यूज करते हैं, कैसे उस पर हम अपनी फिंगर्स को यूज करते हैं। सेशन शुरू करने से पहले मैं आप लोगों को बता दूं कि अगर आपको वीडियोज़ पसंद आ रहे हैं, वीडियोज़ अच्छे लग रहे हैं, तो इनको अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, लाइक करें, सब्सक्राइब करें। अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें, क्योंकि जैसे ही ये हमारा थ्योरेटिकल पोर्शन कंप्लीट होगा, हम लोग जो आपका टाइपिंग सॉफ्टवेयर है इससे रिलेटेड हो या फिर आगे के जितने भी सेशन होंगे उनके प्रैक्टिकल सेशंस भी हम लोग अपलोड करेंगे, सच that आप अगर घर पे हैं तो आप घर पे वीडियो देख के भी सीख सकते हैं सिंपली कैसे इनको परफॉर्म करना होगा आपको। सो, अभी मैं आप लोगों को बता देता हूँ, अगर आप टाइपिंग सॉफ्टवेयर यूज़ कर रहे हो अपने घर पे तो आपको उसको यूज़ कैसे करना है। अगर डाउनलोड करना है तो आप डाउनलोड कर सकते हैं, ये सॉफ्टवेयर्स फ्रीली अवेलेबल होते हैं। ओके, अगर पेड है तो आपको पेड लेने की ज़रूरत नहीं, जो फ्रीली अवेलेबल है उसको डाउनलोड करके आपको यूज करना है। सो, बहुत सारे सॉफ्टवेयर होते हैं। So one of them is rapid typing tutor, क्योंकि rapid typing tutor का हम इंटरफेस आज देखेंगे कैसा होता है। टच टाइपिंग टेक्निक आपको यूज करनी है जब टाइप करेंगे। टच टाइप टच टाइपिंग क्या होती है कि आपको keyboard पे देख के टाइप नहीं करना है। आप फर्स्ट टाइम आपकी चाहे स्पीड स्लो क्यों ना हो, लेकिन आपको क्या करना है, स्क्रीन पे देखना है, आपका जो टेक्स्ट आप लिख रहे हो आपको उस पर नज़र रखनी है और देन आप टाइप करेंगे। धीरे धीरे आपकी टाइपिंग स्पीड जो है उसमें एक्यूरेसी भी आएगी और उसकी स्पीड भी एनहेंस होगी। सो, जो फर्स्ट स्टेज होती है that is the process when we begin our learning home row, यानी कि जो A S D F J K L semi colon जो आपका होम रो होता है, ओके, उसको अगर जब पहला टाइप करना शुरू करते हैं वो आपकी स्टेज वन होती है। स्टेज टू में आप क्या करते हैं, आपको धीरे धीरे मेमोराइज होने लगता है, जो आप सिलेबल्स यूज़ करते हो, डिफरेंट वर्ड्स का यूज़ करना शुरू कर देते हैं। ओके, करेक्टर्स के बाद आप वर्ड्स का प्रैक्टिस करना शुरू करते हैं। स्टेज थर्ड में आपकी स्किल्स में जो है वो परफेक्शन आना शुरू हो जाता है, यानी कि आप पैराग्राफ भी टाइप करना शुरू कर देंगे। ओके, सो बात अगर मैं करूँ आपके टाइपिंग टच टाइपिंग रूल्स की, तो उसमें आपको देखिए आपका keyboard का ये लेआउट बना दिया है, इससे आपको आसान हो जाएगा कि आपको अपनी फिंगर्स कैसे यूज़ करनी है। ओके, नाउ अगर मैं बात करूँ आपका होम रो जो होता है A S D F J K L semicolon, इस पर आपको अपनी फिंगर्स रखनी है। ये आपकी लिटिल फिंगर होगी, ये आपकी रिंग फिंगर होगी, ये आपकी मिडल फिंगर होगी और ये आपकी इंडेक्स फिंगर होगी। Okay, now in the same way आपके राइट हैंड की index finger, middle finger, ring finger और लिटिल फिंगर इस तरीके से होंगे। एंड जो कलर आपको शो हो रहे हैं, ये कलर का मीनिंग क्या है कि अगर मैं बात करूँ लिटिल फिंगर की, तो ये सेम कलर वाले जो आपके टेक्स्ट हैं ये आप लिटिल फिंगर से लिखेंगे। येलो कलर वाले जो टेक्स्ट हैं ये आप अपने जो आपकी रिंग फिंगर है उसका यूज़ करेंगे। ब्लू वाले कलर्स के लिए आप अपने मिडल फिंगर का यूज़ करेंगे। और जो ये आपके ऑरेंज कलर अगर अगेन दोबारा आ गए हैं, ये आपको इंडेक्स फिंगर से आपके टाइप करने हैं। In the same way right hand की इंडेक्स फिंगर से ग्रीन कलर और देन ब्लू कलर आपका मिडल फिंगर, येलो कलर आपका जो रिंग फिंगर है उससे, और ये वाले सारे प्रेस जो आपके कीज हैं वो आपको लिटिल फिंगर से प्रेस करने हैं। तो ये तो आपकी बात होगी keyboard की। इधर जो आपका नम पैड है इसमें भी इन द सेम आपको प्रोसीजर फॉलो करना है। आपकी गाइड की फाइव होगी और ये जो फिंगर्स आप यूज करेंगे, ओके, आप अपना इंडेक्स फिंगर और ये यानी कि ये वाली सारी फिंगर एक आप अपने इंडेक्स फिंगर से यूज़ करेंगे, मिडल फिंगर का यूज़ करेंगे और आपके रिंग फिंगर का यूज़ करेंगे। ओके, सो आपको ध्यान रहना है जब भी आप आएंगे टाइप करेंगे अपने राइट हैंड से, ये आपका नमपैड आप अपने राइट हैंड से यूज़ करते हैं। सो, जितने भी ज़्यादातर keyboard जो होते हैं, मैंने बताया था कि क्वर्टी कीबोर्ड्स होते हैं और इसके अंदर मुझे होम रो सबसे पहले सीखनी होती है। हम A S D F J K L semicolon जो रो है आपकी होम रो जो होती है सेकेंड रो, ये आपकी फर्स्ट सेकंड थर्ड और फोर्थ। तो आपको सेकंड रो सबसे पहले जो स्टेज वन होती है उसमें हम लोग सीखते हैं। जो कलर कोड मैंने बताया उसको आपको फॉलो करना है। एंड इस तरीके से जब सॉफ्टवेयर ओपन होगा तो उसका इंटरफेस कुछ ऐसा नज़र आएगा। ओके, इसमें आप यहाँ पे देखेंगे आपको वर्चुअल keyboard भी नज़र आएगा। जब आप टाइप करेंगे तो आपको कौन सी फिंगर का यूज़ करना है वो यहाँ पे शो होगा। ओके, सो आपको हेल्प हो जाती है इससे आपकी कौन सा टाइप करना है और किस फिंगर का आपको यूज करना है। यहाँ पे फर्दर आपके डिफरेंट मेन्यूज होते हैं जिसकी हेल्प से मैं यहाँ पे लेसन चेंज कर सकता हूँ अपना, और जो आपका पार्ट है वो बेसिक होना चाहिए या लेसन वन लेसन टू जो भी आपका होगा। इंट्रोडक्शन इसको यहाँ पे चेंज कर सकते हैं कि आप बिगनर हैं या इंटरमीडिएट हैं या फिर आप मॉडरेट हैं या फिर आप एक्सपर्ट हैं, उसके हिसाब से आप अपनी प्रैक्टिस का लेसन चेंज कर सकते हैं, उसकी डिफ़िकल्टी लेवल आप उसको चेंज कर सकते हो। सो, ये आपके पास डिफरेंट ऑप्शन होते हैं जो आपका मैंने बताया वर्टिकल जो बटन्स होते हैं उसमें आपके पास लेसन के लिए ऑप्शन होता है, स्टैटिक्स यानी कि जो आप टाइप करते हो उससे रिलेटेड रिजल्ट्स आपको शो करता है। लेसन एडिटर में आप अपना लेसन में चेंजेज भी कर सकते हैं अपने अकॉर्डिंग। सो यहाँ पे डिफरेंट ऑप्शन इसके लिए होते हैं। टेक्स्ट पैनल होता है जिसमें आपका डिस्प्ले होता है कि जो आपका लेसन एडिटर है अगर उसमें आपको कोई चेंज करना है तो आप यहाँ से कर सकते हैं। लेसन कंट्रोल पैनल में अगर लेसन में कोई आपको प्ले करना है, पॉज करना है, रिज्यूम करना है तो ऑप्शन होता है इनेबल डिसेबल करने का। अगर आपका लेसन में आप चाहते हो कि साउंड आपका हो या नहीं हो तो उसके लिए आप इनेबल या डिसेबल कर सकते हो साउंड को। ओके, keyboard, वर्चुअल keyboard आपका डिस्प्ले करना है नहीं करना है वो भी आपके पास ऑप्शन होता है। ओके, तो स्टार्टिंग में जनरली हम ये जो आपका है ये आपका वर्चुअल keyboard है जो आपको नज़र आएगा जब आप उसको यूज कर रहे होंगे। देन जैसे आप बिगिन लेसन की बात करते हैं तो बिगिन लेसन में यहाँ पे आपके पास फर्स्ट ऑफ ऑल अगर आप बिगनर हैं तो आप बिगनर का यूज करेंगे, अदरवाइज अगर आप इन, आप एक्सपर्ट हैं या इंटरमीडिएट हैं तो आप उसके अकॉर्डिंगली आप सेलेक्ट करेंगे अपना लेसन। ओके, आपको लेआउट अकॉर्डिंगली चूज करना है और जो भी आप लेसन टाइप करेंगे उसके रेस्पेक्ट में आपके पास यहाँ पे डिफरेंट ऑप्शंस होंगे। एमसीक्यू में जनरली ऐसे क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं, जैसे ये ऑप्शन दे दिया, ये ये बटन आपका जो rapid typing tutor में है ये किसके लिए होता है, तो आपको बटन्स भी ध्यान रखने हैं। ये प्ले का बटन होता है, ये पोज का बटन होता है, ये रीस्टार्ट का होता है। अगर आपको लेसन दोबारा से स्टार्ट करना है तो आप रीस्टार्ट बटन का यूज़ करेंगे इसका। ये आपका साउंड को इनेबल और डिसेबल करने के लिए होता है। तो ये छोटे-छोटे आइकन जो आपके यहाँ आपके typing tutor पे होंगे उनको आपको ध्यान रखना है कि किस बटन का क्या काम होता है। ओके, लेसन आप चेंज कर सकते हैं रैंडमली। अगर आपका एक लेसन पे प्रैक्टिस अच्छी हो गई तो आप यहाँ से लेसन को चेंज कर सकते हैं, लेसन वन टू थ्री जो भी आप रिक्वायर्ड है। ओके, तो एक अच्छी प्रैक्टिस करने के बाद अपना लेसन को हम चेंज कर सकते हैं। नाउ अगर मैं बात करूँ कि how to interpret your result, अगर आप टाइप कर रहे हैं तो आपके पास से टाइप करने के बाद में इस तरीके की स्टैटिक्स आती है कि आपने कितने वर्ड पर मिनट टाइप किया, उसकी एक्यूरेसी कैसी थी, 75% आपकी एक्यूरेसी थी, स्पीड आपकी 23 वर्ड पर मिनट है। इस तरीके से वो रिजल्ट आपका शो करता है जो आपका टाइपिंग सॉफ्टवेयर है। और ये रिजल्ट शो करने के बाद में आप जब टाइप करते हो तो आपके जो वर्ड्स होते हैं वो डिफरेंट कलर्स में कन्वर्ट हो जाते हैं और उनके कलर्स क्या इंडिकेट करते हैं। अगर आपने कोई वर्ड टाइप किया, कोई लेटर टाइप किया और वो ग्रीन कलर हो गया, तो ग्रीन लेटर का मतलब होता है कि आपने राइट इनपुट यानी कि जो इनपुट लिखना चाहिए था, यानी कि ऊपर जो सिलेबस सिलेबस आते रहते हैं, जैसे ए एस डी लिखना है, ओके, तो आपने अगर सही टाइप किया है ए एस डी को तो आपका ग्रीन हो जाएगा। और within a time right input but within a time, यानी कि टाइम फ्रेम आपने ज़्यादा नहीं लिया है, रिक्वायर्ड टाइम फ्रेम में आपने टाइप कर दिया है, तो वो क्या हो जाएगा, ग्रीन कलर का हो जाएगा। येलो कलर का मीनिंग होता है कि आपने लिखा तो ठीक है, ए एस डी सही लिखा है, आपको लिखना था ए एस डी और आपने लिखा भी ए एस डी है, बट आपका जो टाइम है वो एक्सीड हो गया है, यानी कि टाइम फ्रेम आपकी बहुत ज़्यादा हो गई है, तो वो उसको येलो कलर में कन्वर्ट कर देगा। और अगर आपने कुछ लेटर टाइप किया और वो रेड कलर में हो गया, उसका मीनिंग है कि आपने वो गलत लिखा है, आपको जो लिखना चाहिए था आपने, हो सकता है आपकी मिस्टेक हो गई हो, ए बी डी लिखा गया हो ए एस डी की जगह, तो जो है वो आपका राइट इन रॉन्ग इनपुट आपका है, बट आपने टाइम ज़्यादा नहीं लिया उसको टाइप करने में, फ्रीक्वेंट टाइम जो रिक्वायर्ड था टाइम फ्रेम उसी में आपने उसको टाइप किया है। Okay, wrong input but time आपका ओके, एक्सेप्टेड टाइम फ्रेम था। ऑरेंज कलर होता है आपका, आपने गलत भी लिखा और टाइम भी बहुत ज़्यादा ले लिया, यानी कि टाइम जो है आपकी टाइम फ्रेम पे वो आपका ज़्यादा है और साथ ही आपका आउट इनपुट भी जो है आपने जो लिखा है वो भी क्या है, टाइप जो किया वो भी गलत टाइप किया है, तो वो ऑरेंज कलर हो जाता है। तो आप याद रखेंगे एग्जाम में डेफिनेटली क्वेश्चन ज़्यादातर पूछा जाता है, मैक्सिमम टाइम मैंने देखा है कि आपका क्वेश्चन पूछा जाता है कि जो कलर है वो क्या इंडिकेट करते हैं, तो ग्रीन कलर इंडिकेट करता है आपके राइट इनपुट को, येलो कलर करता है right input but exceeding time frame, acceptable time frame से ज़्यादा उसने लगाया। रेड कलर आपका रॉन्ग इनपुट को बताता है but within a acceptable time frame, और ऑरेंज बताता है रॉन्ग इनपुट एंड रॉन्ग यानी कि exceeding time frame, acceptable time frame. तो ये आपके डिफरेंट आपके ऑप्शंस होते हैं जो कलर से रिलेटेड। ओके, आप इनको लर्न कर लेंगे कि किसका क्या यूज होता है, कलर का क्या मीनिंग होता है। सो, कल हम देखेंगे कि जो आपकी व्यू और एनालिसिस स्टैटिक्स होती हैं उनको आप कैसे चेक कर सकते हो, आप अपने रिजल्ट जो है वर्ड पर मिनट में है, एक्यूरेसी क्या है और उसको कैसे मेजर किया जाता है, चेक कैसे किया जाता है। So keep watching and keep learning and share with your friends such that maximum student can get benefited, and uh, thank you.